बेटो हम् अब जल्दी से ये बताओ कि ममा का घर कैसा लगा अच्छा लगा? येस ममा, बहुत अच्छा है बहुत अच्छा है? और अब फिर मेरी गुडिया और मेरा गुड़ा क्या खाएगा? जल्दी से बताओ, आज ममा अपने हाथों से खाना बनाएंगे तुम लोगों के लिए नहीं ममा, आप किच्छन में बिजी हो जाएंगे पिर फिर हम जब बात कॉन करेगा? हम् तो फिर हम एक काम करते हैं कि खाना बाहर से और लेते हैं ये! चलो, जल्दी से बताओ, क्या खाना है, पीज़ा और बर्गर? पीज़ा? पीज़ा बर्गर दोनों मंगवाते हैं वो बच्छे किरन की तरफ गए, जरबाब उन्हें छोबने किया है चलो, ये तो अच्छी बात है वो पजाहत में सोच रही थी कि बच्छों को वहाँ बेज़ कर हमने कोई गलत फैसला तो नहीं किया क्या मतलब, इसमें क्या गलत है? किरन बच्छों की माँ है और बच्छों का हक है कि वो अपनी माँ से मिलेगा ठीक कह रहा है आप, लेकिन आईशा भी गलत नहीं है किरन को तो आप जानते ही है ना पतानी क्या-क्या बच्छों के जहनों में जहर गोल रही होगी साफ की फित्रत में डस्ना होता है और फिर हमारे पास कोई हल भी तो नहीं था हम क्या कर सकते थे पर मैंने तो अल्ला और रसूल के खुश्मूदी कहा तिर इस बात की अजाज़त दी है